नमस्कार दोस्तों, wifistudy में आपका स्वागत है। मैं गणेश प्रजापति इंडिया के नंबर वन चैनल wifistudy पर आपका स्वागत करता हूं, पार्ट ऑफ Unacademy. कैसे हो मेरे प्यारे विद्यार्थियों? आशा करता हूं सभी बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, बिंदास होंगे और बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ रहे होंगे। दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दूं, मेरा स्वास्थ्य दो तीन दिन से खराब चल रहा है, आज भी ठीक नहीं है, फिर भी मैंने सोचा कि बच्चे सोचेंगे गणेश सर कहाँ चले गए, तो माफी चाहता हूँ। आपकी क्लासें थोड़ी सी अवरुद्ध हो रही है, इसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। स्पेशल क्लासें भी आपकी नहीं हो पा रही है, ठीक है ना, थोड़ा ऐसा ही चल रहा है बेटा। अगर आप Patwari और एलडीसी का मेरे साथ सब्सक्रिप्शन लेकर पढ़ना चाहते हो तो दोस्तों आपके लिए बहुत अच्छा मौका है। इससे बड़ा मौका आपकी जिंदगी में कभी नहीं आएगा, अभी नहीं तो कभी नहीं, तो आज ही Unacademy सब्सक्रिप्शन ले और बहुत ही बढ़िया तरीके से। मेरा जो रेफरल कोड है वो कोड आपको पता है गणेश टेन है। गणेश टेन लगाने पर आपको सीधा और सीधा दोस्तों दस परसेंट का क्या मिलेगा, डिस्काउंट मिलने वाला है। और साथ ही आप जोरदार तरीके से मेरे साथ जुड़कर दोस्तों पढ़ सकते हो। तो अच्छा मौका है, आज ही Unacademy सब्सक्रिप्शन ले, बहुत तरीके से आप पढ़े। चलता हूं बच्चों आगे। हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो मुझे थोड़ा सा याद जहां तक है, क्योंकि दो दिन हो गए क्लास लिए हुए, समास चल रहा है बेटा, यानी हम जिस पर बात कर रहे हैं उस टॉपिक का नाम क्या है भाई, समास है। समास के ऊपर अपन डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही शानदार तरीके से बच्चों। अब मैंने आपको बहुत सारी बातें इसके बारे में बता दी थी कि समास क्यों आया, नए शब्दों के निर्माण के लिए। अब समास का शाब्दिक अर्थ संक्षिप्त होता है, समास का विलोम व्यास होता है, समासों का राजा बहुव्रीहि होता है, पदों के आधार पर समास चार प्रकार के होते हैं, ऐसे छह प्रकार के होते हैं। छह का सूत्र आप कहते हो है। अव्ययीभाव समास की चार परिभाषाएं मैंने आपको पढ़ा दी थी, याद है। जिस समास का पहला पद अव्यय हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं, जिस समास का पहला पद प्रधान हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं, जिस समास में शब्दों की पुनरावृत्ति होती हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं, और जिस समास में उपसर्गों का प्रयोग किया जाए उसे भी मेरे प्यारे बच्चों अव्ययीभाव समास कहा जाता है। बात क्लियर है क्या? फटाफट से बता दीजिए मुझे कि यहां तक गुरुजी बहुत ही शानदार तरीके से सारी बातें हमारे समझ में आ गई है मेरे बच्चों, क्लियर है? अब देखो एक सिंपल सी बात है, इसके प्रश्न कैसे आते हैं बेटा, वो बात आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर जो प्रश्न है वो प्रश्न कैसे आते हैं, इस पर हम बात करेंगे। देखो प्रश्न बहुत सिंपल है, जैसे संधि मैंने आपको पढ़ाई थी, संधि में आपको संधि विच्छेद करना आना चाहिए और साथ साथ आपको संधि की पहचान करना आनी चाहिए। बस यही फॉर्मूला समास के ऊपर है। आपको एक तो विग्रह करना आना चाहिए और विग्रह के साथ आपको जो है पहचान करनी भी आनी चाहिए कि यह जो समास है किसका है बेटा, यही बातें आपके अंदर होनी चाहिए। अब मैं अव्ययीभाव समास के उदाहरण लिखवाता हूं सभी, जैसे आजीवन आ गया, ठीक है बेटा, ऐसे आमरण है, यथाशक्ति है, ठीक है बेटा, यथाशक्ति के बाद ही यथाक्रम है, रातों रात है, प्रत्यक्ष है, मारा मारी है, लूटम लूट है, दिनों दिन है, घर घर है, यथाविधि है। अब बेटा इसके विग्रह करके बताओ मुझे। देखो विग्रह का मतलब जो होता है वो होता है बेटा बिखेरना, यानी हम शब्दों को बिखेरेंगे, इनको तोड़ के बताएंगे कि इनके बीच में क्या है, क्योंकि कोई ना कोई पद इनके बीच में छिपा हुआ है। दूसरी बात है कि दो पद इसके प्रधान होते हैं, ये बात आपको पता है। सभी को राम राम, नमस्कार नमस्कार। धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं बेटा सभी को। बहुत बढ़िया, भगवान आपके जीवन में बहुत सारी खुशियां लेकर आए, बहुत बढ़िया आपके रहे, ठीक है। अब बताइए फटाफट से इनमें क्या क्या छिपे हुए हैं, बहुत ही शानदार तरीके से विग्रह करके बताओ भाई, जल्दी बोलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, प्यारे साथियों, प्यारे मित्रों, बोलो बच्चों फटाफट से। देखो सिंपल है, आजीवन का होगा जीवन पर्यंत तक, ठीक है। आमरण का होगा दोस्तों मृत्यु पर्यंत तक। यथाशक्ति का होगा बेटा शक्ति के अनुसार होगा, काय के अनुसार होगा बेटा? शक्ति के अनुसार। यथाक्रम का होगा कर्म के अनुसार होगा बेटा, काय के अनुसार होगा मेरे बच्चों? कर्म के अनुसार। रातों रात का होगा रात ही रात में, ठीक है, रातों रात का रात ही रात में होगा बच्चों। क्लियर है क्या? आगे देखो भाई, प्रत्यक्ष का होगा बच्चों अक्षी के सामने, क्या होगा भाई? अक्षी के सामने होगा। मारा मारी का कर सकते हो, मार के बाद मार हो जाएगा बेटा, क्या हो जाएगा? मार के बाद मार हो जाएगा।
ठीक है ना। लूटम लूट का होगा लूट के बाद लूट, दिनों दिन का होगा दिन के बाद दिन, घर घर का होगा हर घर, और यथाविधि का होगा विधि के अनुसार। क्लियर है भाई? यहां तक बताइए बच्चों, कोई प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है? सारी चीजें बिल्कुल क्लियर समझ में आ गई होगी। देखो मैंने क्या कहा, अब इसमें चारों परिभाषाएं हैं बेटा। पहला पद प्रदान भी है, उपसर्गों का प्रयोग भी है, शब्दों की पुनरावृत्ति भी है, और पहला पद अव्यय भी है। बहुत सिंपल है, यहां तक मामला समझ। देखो पहला विग्रह कर रहे हो तो हो सकता है कि थोड़ा बहुत गलत हो जाए, लेकिन डरने की कोई आवश्यकता आपको नहीं है मेरे बच्चों। समझ रहे हो मेरी बात को? क्लियर मामला? बोलो यहां तक कोई दिक्कत है क्या बच्चों? फटाफट से बताइए मुझे एक बार, थम्स अप करो भाई फटाफट से। शाबाश शाबाश। देखो बच्चों बुरा मत मानना कि आप क्लास से क्यों नहीं ले रहे थे बेटा, मेरा स्वास्थ्य अभी भी खराब है, लेकिन मैंने सोचा आज तो धनतेरस से बच्चे कहेंगे यार गुरुजी आए नहीं, तो एक आध दिन क्लासें आपकी इधर उधर और हो सकती है, बाकी आपकी क्लासें कहीं नहीं जाने वाली है। Patwari का सफलता वाला बैच भी मैं करवाऊंगा, और इसके अलावा जो बच्चों आपका एलडीसी का साढ़े चार वाला चल रहा है वो भी जल्दी मैं जैसे स्वस्थ होता हूँ तो आपकी क्लासें बेटा रेगुलर स्टार्ट हो जाएगी ना, तो टेंशन मत करो आप, ऐसा कुछ नहीं है, मस्त रहो, कोई दिक्कत नहीं है बेटा, है ना। चलो भाई आगे चढ़ता हूँ, आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगला समास डालेगा आपका तत्पुरुष समास, ठीक है ना। नेक्स्ट जो समास तत्पुरुष समास, देखो ये अपने आप में बहुत बड़ा समास है बेटा, अपने आप में बहुत बड़ा समास है, मतलब बहुत सारी चीजें इसमें होती है और बहुत बड़ा समास भी ये माना जाता है, क्योंकि छह भेद तो ये अलग होते हैं। आपको और भी सिखाया था कि मैंने कर्मधारय और द्विगु समास भी इसी के भेद होते हैं, ये बात भी आप अपन ने पता की थी। दूसरी बात इसमें नन तत्पुरुष समास, लुप्त तत्पुरुष समास और भी बहुत सारे समास इसके अंदर सम्मिलित किए जाते हैं। हाँ ठीक है ना। अब देखो भाई चलते हैं पहला, अच्छा ऊपर दिख नहीं रहा क्या, थोड़ा सा नीचे करता हूं इसको। आ लो बेटा, अब देखो भाई, समझना बेटा ध्यान से बातों को, है ना। अब देखिए बेटा, पहली बात तो इस समास का उत्तर पद प्रधान होता है। कौन सा पद प्रधान होता है बेटा? इस समास का उत्तर पद प्रधान होता है। उत्तर का मतलब समझ गए ना, बाद वाला जो पद है वो इसमें दोस्तों क्या होता है? प्रधान होता है, उत्तर पद प्रधान होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको आपको हमेशा याद रखनी है। कौन सा पद प्रधान होता है भाई? उत्तर पद इसका प्रधान होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस समास के उदाहरणों में, इस समास के उदाहरणों में कारक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। कारक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। काहे का प्रयोग किया जाता है बेटा? कारक चिन्हों का इसमें प्रयोग होता है। अब मुझे आप बताइए कि हिंदी में कारक कितने होते हैं? बहुत सिंपल सवाल है, थोड़ा सा दिमाग पर जोर डालिए और फिर बताइए कि कारक कितने होते हैं बच्चों। कौन बताएगा आप में से कि कारक कितने होते हैं भाई? जल्दी बोलो, देखो फटाफट से, कौन सा बच्चा बहुत जल्दी आंसर देगा इसका। शाबाश शाबाश, कुछ बच्चे बहुत अच्छा आंसर दे रहे हैं। कारक कितने होते हैं बच्चों? तो देखो बच्चों, कारक सिंपल सी बात है, कितने होते हैं? आठ होते हैं। कितने होते हैं भाई? आठ होते हैं भाई, आठ। अरे कितने होते हैं? आठ होते हैं। आपने बचपन में पढ़ा होगा, कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान के लिए अपादान से। यानी जब भी दोस्तों हम विग्रह करेंगे, विग्रह का मतलब समझते हो ना, जब इसको तोड़ेंगे तो आपको कहीं ना कहीं कारक चिन्ह बीच में इसके मिलेंगे। जैसे एक उदाहरण मैं लिख देता हूं यहां पर, उदाहरण आए बेटा चिड़ीमार। अब चिड़ीमार का विग्रह करके बताओ भाई मुझे, आप चिड़ीमार का विग्रह करके बताओ भाई क्या होगा। कौन सा बच्चा बताएगा सबसे पहले चिड़ीमार का विग्रह क्या होगा? जल्दी से बोलो भाई फटाफट से। इसका विग्रह होगा चिड़ी को मारने वाला। ऐसे ही मान लो मैं यहां पर लिख दूं बेटा देश निकाला, क्या लिख दूं मैं? देश निकाला। तो अब बताओ बच्चों इसका क्या होगा? इसका होगा भाई देश से निकाला। अरे यही होगा ना, देश से निकाला। तो अब ये जो है, देख रहे हो, आपको दिख रहा है, ये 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 बेटा कारक चिन्ह है। क्या है? कारक चिन्ह। तो सीधी सी बात है, जब भी आप विग्रह करोगे तो यहां की सबसे खास बात है मेरे प्यारे बच्चों, विग्रह करते समय यहां पर कारक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है? कारक चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। कारक कितने? आठ। लेकिन दोस्तों आठों के आठ नहीं होते। यहां तक बात समझ में आ गई क्या? एक बार स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। बेटा अगर आप Unacademy पर मेरे साथ जुड़कर पढ़ना चाहते हो तो आज ही Unacademy सब्सक्रिप्शन लें और मेरा रेफरल कोड गणेश टेन लगाकर आप शानदार, जानदार और जबरदस्त तैयारी के साथ पढ़ सकते हो भाई। अब देखो बच्चों आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब कारक आठ, लेकिन कर्ता कारक, कर्ता कारक और, और संबोधन कारक को छोड़कर, कारक को छोड़कर, छोड़कर जितने कारक होते हैं, जितने कारक होते हैं, होते हैं, अर्थात, अर्थात तत्पुरुष समास के, तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं। कर्ता कारक और संबोधन कारक को छोड़कर जितने कारक होते हैं, अर्थात तत्पुरुष समास के कितने भेद होते हैं बच्चों? छह भेद होते हैं। क्लियर है क्या? बोलो बच्चों, यस या नो, फटाफट से बताइए भाई। कर्ता और संबोधन आठ में से बच्चों दो गए तो हमारे पास कितने बचे? छह। अरे कितने बचे? छह। तो तत्पुरुष समास के यहां पर कितने भेद होंगे? छह भेद यहां पर दोस्तों माने जाएंगे। क्लियर है बच्चों? यहां तक बताइए, कोई दिक्कत थोड़ी है? फटाफट से दोस्तों। हाँ भाई, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छा, शाबाश बच्चों। अब पहला डाल लो बेटा, पहला डालिए कर्म तत्पुरुष समास। पहला टॉपिक डालिए कर्म तत्पुरुष समास। अब एक बात बताओ पहले मुझे आप, कर्म तत्पुरुष समास में विभक्ति कौन सी आती है भाई? कौन सी विभक्ति आती है, कौन बताएगा? तो यहां पर जो विभक्ति आती है वो कौन सी आती है? को विभक्ति आती है भाई। कौन सी आती है? को विभक्ति का यहां पर प्रयोग किया जाता है। उदाहरण लिखवा देता हूं मैं आपको, यहां से दिख जाएगा ना? हाँ बिल्कुल यहां से दिख जाएगा। चलो भाई दिख तो रहा है बेटा, एक बार लिखो, जेब कतरा, मनोहर, चित्तचोर, गगनचुंबी, गगनचुंबी के बाद में लिखिए सर्वज्ञ, सर्वज्ञ के बाद में लिखिए नरभक्षी, कटफोड़ा, अरे कटफोड़ा, शरणागत, विदेश गमन, अग्निबक्षी, विद्याधर। अब बताओ भाई करके फटाफट से एक बार मुझे, जल्दी फटाफट से एक सेकंड में आंसर दे दो। मतलब बहुत प्यारे प्यारे उदाहरण है। विभक्ति बीच में कौन सी आएगी? सीधी सी बात है गुरुजी, को विभक्ति आएगी। तो फटाफट आंसर दे दो भाई जल्दी से। देखा कौन सबसे पहले देता है, मैं देखता हूँ कौन सा जो बच्चा है वो बहुत बढ़िया तरीके से आंसर दे रहा है भाई। हाँ जी, एक बार प्रयास करो करने के फटाफट से कि गुरुजी मैं सबसे पहले कर सकता हूं आराम से, कोई दिक्कत नहीं आएगी भाई। फटाफट करो भाई जल्दी जल्दी जल्दी। नहीं हुए क्या? चलो देखो भाई, जेब को काटने वाला, मन को हरने वाला, चित्त को चुराने वाला, गगन को चूमने वाला, सर्व को जानने वाला। ठीक है, नरभक्षी का बताइए बाबा, नरभक्षी का बच्चों तो यहां आएगा नरों को भक्षित करने वाला। दिख रहा है क्या? वाला नहीं दिखा होगा। कटफोड़ा, काट को फोड़ने वाला। कटफोड़ा खाती चिड़े को कहते हैं। कटफोड़ा किसे कहते हैं पता है क्या? खाती चिड़ा होता है वो टक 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 चौंक की देता ही रहता है। आपने देखा होगा वो पेड़ पर बैठा रहता है, फिर वो टक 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 मारता ही रहता है, उसको कहते हैं। शरणागत का होगा शरण को आगत। विदेश गमन का होगा विदेश को गमन, जाने वाला नहीं होगा, विदेश को गमन होगा बेटा। क्लियर है भाई? आगे अग्नि बख्शी, अग्नि को बक्षित करने वाला। और विद्याधर का होगा विद्या को धारण करने वाला। क्लियर है भाई? एक बार स्क्रीनशॉट ले लो इनके फटाफट से आप, ताकि सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाए बेटा। देखिए सीधी सी बात है, को विभक्ति का यहां पर दोस्तों प्रयोग किया जा रहा है। सीधी बात, नो बकवास। यहां पर कौन सी विभक्ति आपको दिख रही है भाई? को विभक्ति यहां पर आपको देखने को मिल रही है। क्लियर है क्या? बोलो बच्चों, यस या नो, बोल दो फटाफट से।
सही है, शाबाश बच्चों, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छा। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला समास है करण तत्पुरुष समास। बेटा इसमें कौन सी विभक्ति आती है, कौन बताएगा? करण तत्पुरुष समास में कौन सी विभक्ति आती है भाई, जल्दी से बोलो फटाफट से। करण तत्पुरुष समास में कौन सी विभक्ति आती है? तो यहां पर आती है से और के द्वारा। कौन सी आती है बच्चों? से व के द्वारा विभक्ति का यहां पर प्रयोग किया जाता है। क्लियर है भाई? से व के द्वारा विभक्ति का यहां पर क्या होता है बच्चों? प्रयोग होता है। अब देखो भाई, जैसे तुलसीकृत हस्तलिखित रेल यात्रा जलाव्रत मन गढ़त तारो भरी रस भरी शोकाकुल अश्रुपूर्ण। करो भाई फटाफट से, फटाफट करके बताओ बेटा, इसमें सेव के द्वारा विभक्ति का यहाँ पर क्या किया जाता है भाई? प्रयोग किया जाता है। जल्दी से बताइए मुझे, सेव के द्वारा विभक्ति का यहाँ पर क्या होता है बच्चों? प्रयोग होता है। जल्दी से बता दो मुझे करके एक बार। हाँ, बहुत शानदार प्रश्न है भाई, शानदार, जानदार, जबरदस्त है बच्चों। देखो तुलसी कृत का क्या होगा? तुलसी के द्वारा कृत। क्लियर है भाई? यही होगा ना, तुलसी के द्वारा कृत होगा। क्लियर है बच्चों? हस्तलिखित का होगा हस्त से लिखित।
रेल के द्वारा यात्रा, जल से आवृत, मन से घड़त, तारों से भरी, रस से भरी, शोक से आकुल, अश्रु से पूर्ण। बोलो भाई क्लियर है क्या? अश्रु से क्या हो जाएगी बेटा? पूर्ण हो जाएगी। तो ये जो समास था वो कौन सा था? करण तत्पुरुष समास था। आप सभी को फिर से धनतेरस की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान आपकी अगली दिवाली जो नौकरी के साथ हो, सभी पटवारी बन जाएं। पुलिस का एग्जाम लग चुका है, आपको पता है कि आपका वन विभाग में भी आपकी वैकेंसी आ चुकी है। तो दोस्तों बहुत अच्छा मौका है, इससे बड़ा मौका कभी आपकी जिंदगी में नहीं आएगा, अभी नहीं तो कभी नहीं। और अपने जिंदगी में अगली दिवाली बहुत ही शानदार होनी चाहिए, जानदार होनी चाहिए, और नौकरी के साथ सभी के घरों में खुशियों के दीपक होने चाहिए मेरे दोस्तों ना। तो आज से डेडिकेशन कर लो कि अगली दिवाली जो मैं मनाऊंगा तो मेरी नौकरी के साथ होगी, मेरी नौकरी मेरे जेब में होगी और मैं नौकरी के साथ अगली दिवाली बहुत तगड़ा सेलिब्रेट करने वाला हूं। तो दोस्तों आप Unacademy पर कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हो तो गणेश टेन मेरा कोड है, ये आपको लगाना है। आज ही ज्वाइन कर लो दोस्तों, समय खराब नहीं करना है, अभी नहीं तो कभी नहीं, आपके जीवन में दोबारा ऐसा मौका नहीं आएगा। अच्छी अपॉर्चुनिटी है, सब कुछ अच्छा है। तो दोस्तों यार इससे बेटर और क्या हो सकता है। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें। चलता हूं मेरे दोस्तों, मिलूंगा आपको जब भी मेरा स्वास्थ्य ठीक रहा तो मैं जल्दी आपकी क्लास स्टार्ट हो जाएगी। बाकी एक दो दिन की आपकी छुट्टी रहेगी, जब तक मैं ठीक होने की कोशिश करूंगा। और मतलब ये मान लो कि मैं खड़ा कैसे हूँ मैं ही जानता हूँ। अब ये पता नहीं क्या हो गया, कोई कोरोना हो गया है, कोरोना का बाप मोरोना हो गया है, मैंने जांच तो करवाई नहीं है, लेकिन फिर भी आपकी दुआओं से मैं जल्दी ठीक हो जाऊंगा। चलता हूं बच्चों, okay bye bye, take care. तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि और भी बच्चे देख सके, पढ़ सके और दोस्तों सभी को जो है बहुत अच्छा फायदा मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।